हलो फ्रेंज इन वाइटीएफ आज मेरा एक मेसेज है सबको आपने नोटिस किया होगा कि हर साल गर्मी के टाइम हमारे तीपरासा गाउं के में पीने का पानी का बहुत प्रॉब्लम रहता है तो मैंने सोचा है कि क्योंकि DWS, Drinking Water Supply Department हमारे साथ नहीं, EDC के अंदर Administration में नहीं है तो हम कब तक इंतजार करें जब तक हमारे गाउं में पीने का पानी का प्रॉब्लम रहेगा तो मैंने अपने YTF workers को, warriors को, leaders को मैंने आज अनुरोद करना चाहता हूँ, request करना चाहता हूँ कि आप लोग अपने block में, अपने district में एक अपना program करके मालूम कीजिए कि कितने गाउं हैं जहां में गर्मी के टाइम पीने का पानी का प्रॉब्लम है क्योंकि government हमें help नहीं करेगा, तो हम अपने लोगों को अकेला नहीं छोड़ सकते हैं पानी सबको दरकार है, कोई CPM में हो, BJP में हो, Congress में हो, मौथा में हो, त्रिनामूल में हो, पानी सबका water is life और हमको अपने village में, अपने गाउं में सबको help करना चाहिए तो YTF को मैं अनुरोद करना चाहता हूँ, request करना चाहता हूँ, आप लोग एक assessment कीजे और मुझे details दीजे YTF अगले दो मेने के अंदर हर गाउं में जाकर पानी गाउं को देगा, जहां में उनको पीने का पानी का problem है हमारा काम सिर्फ politics करने के लिए नहीं है, हमारा काम दोभा में हमारे seniors को, हमारे बुरुई को, हमारे youth को help करने के लिए, बच्चे को help करने के लिए इसी के लिए मैं आज आप सब को request कर रहा हूं कि आप लोग एक assessment program बनाईए और अगले दो मेने में ऐसा कोई भी गाउं नहीं रहना चाहिए, जहां में YTF जाकर गाउं में पीने का पानी नहीं देगा हमारे तीप्रासा लोगों को, जो इस गर्मी में सफर कर रहे हैं बेलाईनों हमबाई, धन्यवाद, तीप्राम अथा आइक लोग्ठम, YTF आइक लोग्ठम, TWF आइक लोग्ठम